हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको Back Plate क्यों डाली जाती है और Back Plate का अगर मेजरमेंट आपके पास ना हो तो उससे आप किस तरीके से मेजर मेज़र करेंगे, तो ये सब इस वीडियो में मैं सिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए, छोटी सी वीडियो में आपको बहुत बड़ी जानकारी मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। अब मैं सबसे पहले आपको समझाने के लिए दो तीन चीज़ें बताऊँगा, आप उसे सबसे पहले नोट करो। देखिए क्या होता है, मान लो अभी मेरा ये कागज़ का टुकड़ा है, ठीक है, जैसे पेपर कटिंग के लिए हम लेते हैं ना, तो यहाँ पे मान लीजिए आपका ये फ्रंट वाला हिस्सा है, ये बैक वाला हिस्सा है। तो हम एक डॉट लेंथ नापते हैं। जो आप मेरी मेजरमेंट वाली वीडियो देखेंगे तो उसमें हम इंची टेप को देखिए, इंच वाले हिस्से पे ऐसे रख के डॉट लेंथ नापते हैं। जहाँ पे डॉट लेंथ होती है, ठीक है, वो मेजरमेंट वाली वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो अगर मान लीजिए किसी की डॉट लेंथ आई साढ़े दस इंच पे, तो ये अभी आपसे नॉर्मल साढ़े दस पे रखो, मैं आपको अभी बताता हूँ। तो देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पर देखिए कि बैक में प्लेट डाली क्यों जाती है। अब इस साइज़ को आप अगर नोट करेंगे तो ये साइज़ आप देखेंगे तो इसके अंदर ज़्यादा दिक्कत नहीं है, यानी कि Back Plate इसमें ना भी डालो तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बिल्कुल आराम से फिटिंग इसकी बैठ जाएगी, क्योंकि इसकी बस्ट वाला हिस्सा, कमर और हिप नॉर्मली है, कोई ज़्यादा नहीं है। लेकिन किस कंडीशन में डाली जाती है वो मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ। तो देखिए अब अगर मान लो यहाँ पे बस्ट ज़्यादा है, हिप भी ज़्यादा है, लेकिन कमर इस तरीके से आ रही है, इतनी ज़्यादा पतली आ रही है, ठीक है, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए, जब ये कमर इस तरीके से इतनी पतली आती है तो होता क्या है, ये जो सिलाई होती है, ये जो लगती है फिटिंग में, तो यहाँ पे बस्ट में टकराती है, जिससे बस्ट दबी दबी लगती है और अच्छी फिटिंग नहीं आती। दूसरी, जब यहाँ से जाती है तो हिप वाले हिस्से में कान निकल जाता है। तो इसलिए हम Back Plate डालते हैं जिससे कि ये सिलाई हमारी थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाए, और बढ़ने के बाद ये जो प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, बस्ट दबने की और हिप दबने की, मतलब हिप में नोक निकलने की, ये ख़त्म हो जाए। तो इसलिए हम Back Plate डालते हैं। अब Back Plate डाली कैसे जाए और उसका मेजरमेंट कैसे करें, तो सबसे पहला तरीका है, जैसे Back Plate का मेजरमेंट यहाँ पे देखिए आपने नाप लिया होगा डॉट लेंथ, तो सबसे अच्छा तरीका डॉट लेंथ साढ़े दस इंच पे है, तो आप फ्रंट वाले हिस्से को यहाँ से हटा दें, ठीक है। हटाने के बाद आप यहाँ पे साढ़े दस हैं तो यहाँ पे ग्यारह पे निशान लगा लें, आधा इंच हमारी कंधी में दब जाता है। फिर उसके बाद यहाँ से जो लेंथ लेंगे वो आप यहाँ पर आठ इंच के आसपास ले लें। लेकिन किसी किसी की फिटिंग में क्या होता है, जैसे ये हिप वाला हिस्सा है, आप देखिए ये हिप वाला हिस्सा है, तो अक्सर आपने देखा होगा बैक साइड में इस जगह पे ना कपड़ा झोल पड़ता है या उठता है। तो अगर ऐसा होता है तो इस Back Plate की जो लेंथ है आप यहाँ पर आठ की जगह नौ भी कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से करने से ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अब ये तो आपने निशान लगा लिया। अब दोस्तों मैं आपको एक जो चीज़ दिखाने वाला हूँ उसे आप ध्यान से देख लीजिए और समझ लीजिए, क्योंकि आपको Back Plate की पूरी जानकारी इसमें मैं दूंगा। इसके अंदर साइज़ हम रख लेते हैं नॉर्मल साढ़े तीन, और यहाँ पर भी हम रख लेते हैं साढ़े तीन। ये निशान हो गया। इसको हम फुट्टे की मदद से सीधा करेंगे।
और सीधा करने के बाद इसमें पहले डाली क्यों जाती है ये भी देख लीजिए, और डालने का कैसे कम होता है। आठ है, आठ का हमने चार पे रखा। अब यहाँ से तकरीबन आधा इंच की प्लेट डाली जाती है तो एक इंच का यहाँ पे निशान लगा लिया, आधा इंच हमारा यहाँ पर है तो इस तरीके से निशान लगा लिया, ये हमारा निशान हो गया। अब इसको आप ध्यान से देखना, ये हो गया इस तरीके से निशान, ठीक है। इसको मैं पूरा निशान लगा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने निशान लगा दिया है, ठीक है। और निशान लगाने के बाद हमारी Back Plate यहाँ पर इस तरीके से हो जाती है। अब जब हम सिलाई लगाते हैं Back Plate पे तो यहाँ पर हम सिलाई लेके आते हैं, लेकिन ये नोक नहीं बनती, यहाँ पे गोलाई दे देते हैं और यहाँ पे लाके उतार देते हैं। इससे क्या होता है, ये हिस्सा कमर का कम कर लेता है और इधर हमारी सिलाई जो है बैक में हिस्सा इतना कम हो गया, ये एक इंच एक प्लेट में, दूसरी प्लेट में दो इंच कम हो गया। तो यहाँ पर हम डबल में इसको इस तरीके से यहाँ पर साइज़ बढ़ा लेते हैं। जैसे ये फिटिंग की सिलाई है तो यहाँ से आधा इंच इस तरीके से बढ़ा लेते हैं। और यही अगर आपके फ्रंट में भी प्लेट है सिंगल वाली, ठीक है, तो हम इस साइज़ को जैसे मान लो फिटिंग की ये सिलाई है तो यहाँ से तकरीबन एक इंच एक्स्ट्रा लेके निशान लगा लेते हैं, जिससे कि हमारी ये सिलाई देख सकते हैं। मान लीजिए आपकी इस कमर की जो नाप है, आपका नाप हो गया यहाँ पे साढ़े सात, यानी कि पंद्रह इंच टोटल ये, क्योंकि क्वार्टर नाप लेते हैं हम यहाँ पर। तो अगर आपकी तीस कमर है तो हमने ये निशान लगा लिया, फिर हमको फ्रंट में भी प्लेट डालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, बैक फ्रंट में प्लेट डालेंगे तो हम टोटल एक इंच लेंगे, ठीक है, और निशान लगा देंगे। फिर ये निशान आप देख सकते हैं कितना फ़र्क पड़ जाता है फ्रंट प्लेट और फ्रंट प्लेट और Back Plate के लिए। लेकिन फ्रंट में कढ़ाई होती है तो किसी को फ्रंट प्लेट पसंद नहीं होती, तो यहाँ पर क्या होता है, हम नॉर्मल आधा इंच का ऐसे निशान लगा देते हैं। फिर भी आप आधा इंच से देखेंगे कि किस तरीके से जो है हमारा यहाँ पे फ़र्क पड़ता है बस्ट में और हिप वाली जगह पर, आप दोनों निशान देख सकते हैं। ये तो मैंने आपको समझाने के लिए करा था फर्स्ट लाइन, ठीक है, ये मैंने समझाया था कि इसमें प्लेट की ज़रूरत नहीं है, जिसमें ज़रूरत होती है वो आपको मैंने दिखाया था। जैसे ये साइज़ है तो इसमें ज़रूरत है, तो हमने देखिए Back Plate डाली तो हमारा Back Plate के लिए ये वाला निशान आएगा। और इस निशान पे आप देख सकते हो जो पहले वाली सिलाई थी उसमें और इसमें कितना फ़र्क हो गया, और यहाँ पर भी हमारा कितना फ़र्क हो गया। फिर उसके बाद अगर आप फ्रंट में भी प्लेट डालते हो तो उसके लिए ये वाला निशान हो गया। अब इस निशान पे आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा फ़र्क हो गया। तो आपने देखा होगा जो पंजाब साइड में ज़्यादातर प्लेट वाले सूट पहनते हैं उसमें फ्रंट में भी सीधी प्लेट पड़ती है, तो उनकी फिटिंग ज़्यादा अच्छी इसलिए होती है क्योंकि वो लोग जो पहनते हैं फ्रंट में प्लेट वाला, तो यहाँ पर देखिए कितना ज़्यादा आपका ये जो जिसकी कमर पतली होती है वो एडजस्ट कर लेती है सिलाई। जैसे आपने यहाँ पे देखा कि एक इंच सिलाई एक प्लेट में गई और चार प्लेट अगर आगे पीछे डलेंगी तो इस तरीके से निशान लगेगा और ये आपकी सिलाई में इतना फ़र्क पड़ जाएगा, जिससे आपकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको दी पूरी जानकारी कि प्लेट क्यों डाली जाती है, किस वजह से डाली जाती है, और डॉट लेंथ अगर आपने नाप ली तो उसे किस तरीके से यहाँ पे निशान लगाएंगे। लेकिन अगर आपके पास प्लेट का नाप ही ना हो, यानी कि अगर आपने डॉट लेंथ का नाप ना ले रखा हो फिर भी Back Plate डालनी है, तो उसका भी बहुत अच्छा तरीका मैं बता रहा हूँ। अब देखिए हर साइज़ में एक आइडिया होता है कि इस साइज़ में हमारी कमर की लेंथ हम साढ़े चौदह रखेंगे, किसी में पंद्रह भी रखते हैं हैवी साइज़ में। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो साढ़े चौदह पे हमने निशान लगा दिया ना, इस चीज़ को ध्यान देना है आपको। अब आपने प्लेट का नाप नहीं लिया, अब यहाँ पर हमें क्या करना है, हल्का से उठाना है बैक पल्ला कटिंग करने के बाद, और यहाँ पे एक निशान लगा देना है। ये निशान लग गया, इसको हम हटा देंगे। अब इस निशान को हटाने के बाद यहाँ से ऐसे करके चार इंच रखेंगे ऊपर। अब चार इंच ऊपर रखने का नीचे की साइड में आप आठ पे लगा लो, या जो आपको मैंने समझाया था जिसके झोल पड़ती है वो नौ पे भी कर सकता है, ठीक है। इतने में करने के बाद प्लेट डालने का तरीका बिल्कुल सेम होगा और इस तरीके से आप प्लेट का मेजरमेंट कर सकते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, उस चीज़ पर ध्यान दीजिए। तो मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। अब आप पूछोगे कि ये प्लेट की ब्रॉडनेस किस साइज में कैसे रखें, तो ध्यान से देखिए, इकतीस से थर्टी फोर सवा तीन इंच, थर्टी फाइव से फोर्टी टू साढ़े तीन, ठीक है, और फोर्टी थ्री से ऊपर चाहे आपका चौवन के आसपास हो तो आप इसको यहाँ पर आ, क्या नाम है पौने चार और इसको आप चार भी कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इसकी ब्रॉडनेस ले सकते हो। लेंथ का मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से लेंथ ले सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो इस हमारे चैनल को आप जो है फॉलो कर लें और इसको लाइक कर दें। और अगर आप हमारे यूट्यूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.